हाय एवरीवन, मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्लास 9 का चैप्टर 2 जिसका नाम है पॉलिनोमियल। और पॉलिनोमियल की एक्सरसाइज 2.1 को आज कंप्लीट पढ़ेंगे। बट एक्सरसाइज 2.1 आप तभी कर पाओगे जब आपको पॉलिनोमियल का बेसिक क्लियर होगा। तो आज हम लोग पहले बेसिक को क्लियर करेंगे, फिर इसी के साथ एक्सरसाइज 2.1 को आज इसी वीडियो में पूरा कंप्लीट पढ़ने वाले हैं। हम लोग सबसे पहले इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर एक्सरसाइज 2.1 में आते हैं, क्योंकि जो एक्सरसाइज 2.1 है वो पूरा इंट्रोडक्शन मतलब बेसिक है, बेसिक और कुछ भी नहीं, कोई कैलकुलेशन नहीं है। तो समझो यहाँ पर चैप्टर का नाम क्या, अच्छा ये बताओ, चैप्टर का नाम है पॉलिनोमियल। तो हम लोग पॉलिनोमियल को समझते हैं कि ये पॉलिनोमियल है क्या। पॉलिनोमियल को समझने के लिए ना हमें पहले ये समझना पड़ेगा ये टर्म्स क्या होते हैं। तो देखो टर्म्स हमारे कोफिशिएंट और वेरिएबल को मिला के बनते हैं। यहाँ लिख देते हैं कोफिशिएंट, कोफिशिएंट और वेरिएबल, ठीक है। वेरिएबल को जब मिला दिया जाता है ना तब बन जाता है एक टर्म। जैसे कि यहाँ देख पा रहे हो five x, fifty x, four x, twelve y, ये सब हमारे क्या है, टर्म है, अलग अलग टर्म है। ये कैसे बन रहा है, ये जो आपको एक्स दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं वेरिएबल, और जो ये आपको नंबर दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं कोफिशिएंट। तो जब हम लोग कोफिशिएंट और वेरिएबल को मिलाते हैं तो वो बनता है एक टर्म। ये बात आपको समझ में आ गई, क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर वेरिएबल में ना कुछ भी हो सकता है, आपको अल्फ़ाबेट तो पता है ए बी सी डी से लेकर जेड तक है ना, ये सारे अल्फ़ाबेट हमारे क्या हो गए, वेरिएबल हो गए। यहाँ पर फाइव एक्स की जगह पे हो सकता है फाइव ए भी हो, तो ए हमारा क्या है, वेरिएबल है, और फाइव क्या है हमारा, कोफिशिएंट है। ऐसे ही फिफ्टीन हमारा क्या है, कोफिशिएंट है, और जो हमारा एक्स है ये क्या है हमारा, ये है हमारा एक वेरिएबल, ये एक्स वेरिएबल हो गया, ये वाई हमारा वेरिएबल है, और सिक्स हमारा क्या है, कोफिशिएंट है। यही आपको बस समझना है। सपोज that यहाँ पर एक हमारे पास टर्म आ गया x, sorry five x y आ गया, तो यहाँ पर ना दो हमारे पास क्या है, वेरिएबल है, तो इसको हम लोग वेरिएबल ही बोलेंगे और इसको बोलेंगे कोफिशिएंट बोलेंगे, और इस पूरे को बोलेंगे हम लोग टर्म। क्या बोलेंगे, टर्म। अब देखो अगर सपोज that यहाँ लिखा है फाइव एक्स, ठीक है, प्लस यहाँ पर आ गया हमारे पास टू एक्स आ गया, यहाँ पे लिख दिया हमने five x square plus two x, तो क्या इस पूरे को हम लोग टर्म बोलेंगे? नहीं, हम लोग फाइव एक्स स्क्वायर इसको एक टर्म बोलेंगे, टू एक्स को अलग टर्म बोलेंगे। जब बीच में किसी भी दो टर्म के बीच में प्लस या माइनस आता है तो वो अलग अलग टर्म बन जाते हैं, और मल्टीप्लाई में ऐसा नहीं होता है, बट जब प्लस माइनस होता है तब अलग अलग टर्म बन जाते हैं। बस आपको इतना समझना है। तो आपको समझ में आ गया ना टर्म क्या होता है। चलो अब ये जो टर्म है ना, ये टर्म ही हमारा हो गया पॉलिनोमियल। एक टर्म है तो भी पॉलिनोमियल, दो टर्म है दो तो भी पॉलिनोमियल, तीन टर्म है तो भी पॉलिनोमियल, चार टर्म है तो भी पॉलिनोमियल बोलते हैं। अब इसके टाइप को समझो, टाइप ऑफ पॉलिनोमियल में आ जाओ। टाइप ऑफ पॉलिनोमियल मतलब क्या हो रहा है, देखो अगर एक टर्म है ना, तो उसको अलग नाम दे दिया गया है। क्या नाम दिया गया है? जैसे कि आप देख पा रहे हो फाइव एक्स, तो एक टर्म को हम लोग बोलते हैं मोनोमियल। सपोज that यहाँ पर होता हमारे पास सिक्स वाई होता, तो सिक्स वाई को हम लोग क्या बोलते हैं? मोनोमियल बोलते हैं। अगर यहाँ पर होता हमारे पास फिफ्टीन ए होता तो भी इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मोनोमियल बोलते हैं, क्योंकि सिर्फ ये सिंगल टर्म है, ठीक है। अल-, अलग अलग नाम से इन्हें रिप्रेजेंट किया जा रहा है। अब यहाँ पर अगर दो टर्म होंगे, देखो यहाँ पर फाइव एक्स है और यहाँ पर फोर है। आप कहोगे भैया आपने बताया था कि टर्म जब बनते हैं ना तो उसके पीछे वेरिएबल होता है, तो आप कहोगे कि यार फोर के पीछे तो वेरिएबल है नहीं, तो इसको हम लोग टर्म क्यों बोल रहे हैं? तो देखो आपको याद होगा कि किसी भी वेरिएबल के ऊपर जिसकी पावर अगर ज़ीरो होती है, किसी भी वेरिएबल की अगर पावर ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू क्या होती है? वन होती है। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि फोर के पीछे कोई वेरिएबल होगा और उस वेरिएबल की पावर क्या होगी? ज़ीरो होगी। तो इसका मतलब क्या होगा? यहाँ पर वन आ जाएगा और यहाँ पर फोर आ जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गई। तो इसको भी हम लोग क्या बोलेंगे? टर्म बोलेंगे। तो जब हमारे पास दो टर्म होते हैं ना तो उसे हम लोग बायनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बायनोमियल बोलते हैं। अगर हमारे पास तीन टर्म है तो तीन टर्म को हम लोग क्या बोलते हैं? ट्राइनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्राइनोमियल। अब देखो यहाँ पर जो वेरिएबल एक्स एक्स दिख रहा है ना, इस एक्स की जगह पे वाई भी हो सकता है। क्या हो सकता है? वाई भी हो सकता है। ये चीज़ क्लियर आपको समझ में आ गई। अब आ जाते हैं डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल में। डिग्री क्या होती है? डिग्री क्या बीएससी की डिग्री, बीए की डिग्री, बीटेक की डिग्री, क्या इस डिग्री की बात हो रही? नहीं, है ना। टेम्परेचर की डिग्री की बात हो रही? नहीं। यहाँ पर बात हो रही पॉलिनोमियल की हाईएस्ट पावर की। कहा जा रहा है डिग्री वो होती है highest power of the variable is in polynomial. देखो पॉलिनोमियल में जो हाईएस्ट पावर होती है ना उसे हम लोग डिग्री बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो ये पूरा हमारा क्या है, एक पॉलिनोमियल है। इस पॉलिनोमियल में हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है? टू दिख रही है, तो इस टू को हम लोग डिग्री बोलेंगे। ये हमारा दूसरा पॉलिनोमियल है, इसमें हाईएस्ट पावर आपको क्या दिख रहा है? फोर दिख रहा है, तो इसे हम लोग डिग्री बोलेंगे। इसमें हाईएस्ट पावर आपको क्या दिख रही है? फोर दिख रही है, तो ये भी हमारी डिग्री है। इसमें हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है? टू दिख रही है, तो ये भी हमारी डिग्री है। एक और लिख देते हैं, यहाँ लिख दिया हमने सिक्स वाई प्लस टू कर दिया, इसकी हाईएस्ट पावर आपको क्या दिख रही है? भैया कुछ नहीं दिख रहा है, तो डिग्री भी कुछ नहीं होगी, गलत। देखो जब कभी भी पावर में कुछ नहीं होता है इसका मतलब वन होता है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी? वन हो जाएगी। सिंपल है यार, ठीक है, समझ में आ गई ये बात। अब चलो आगे आ जाओ। देखो अच्छा एक चीज़ और बेसिक बता देते हैं। जैसे हमने लिख दिया यहाँ पर x प्लस वन लिख दिया, ये तो हमारा पॉलिनोमियल है, ठीक है। बट आप कहोगे भैया ये जो x है ना ये तो हमारा कोई टर्म नहीं बन रहा है, क्योंकि आपने बताया था कि जो टर्म होगा हमारा वो कोफिशिएंट और वेरिएबल को मिला के बनता है, बट यहाँ पर तो सिर्फ वेरिएबल है, कोफिशिएंट तो गायब है, तो इसे हम लोग टर्म क्या बोलेंगे? इसको क्या हम टर्म बोलेंगे? हाँ इसे हम लोग टर्म बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने ऐसे लिख दिया वन एक्स, वन एक्स को हम लोग सिर्फ एक्स लिखते हैं, वन इंटू एक्स, इसका मतलब क्या होगा? One into x, one into x को हम लोग सिर्फ एक्स लिखते हैं और एक्स हमारा क्या हो जाता है? टर्म होता है। इसका मतलब ये समझ लो कि कोई भी हमारे पास वेरिएबल है, वेरिएबल के आगे कुछ भी नहीं दिख रहा है, कुछ कोई भी हमारा कोफिशिएंट नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा?
वन होगा। बस आपको ये समझना है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई ना। ये बेसिक बेसिक चीज़ें, ये जो बेसिक छोटी छोटी चीज़ें ना, यही मैटर करते हैं जब क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर तक हम लोगों ने समझ लिया डिग्री क्या होता है। अब समझते हैं type of polynomial basis of degree. Degree की बेसिस पे हम लोग पॉलिनोमियल को समझते हैं। देखो अभी हमने क्या बताया कि अगर किसी भी वेरिएबल की पावर वन है तो क्या बोलेंगे उसे, लीनियर। क्या बोलेंगे, लीनियर पॉलिनोमियल। क्या बोलेंगे, लीनियर पॉलिनोमियल। अगर किसी भी वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू है, हाईएस्ट पावर की बात की जा रही है यहाँ पर, अगर हाईएस्ट पावर टू है उसे बोलेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अगर किसी वेरिएबल की हाईएस्ट पावर थ्री है तो उसे बोलेंगे क्यूबिक, सॉरी क्यूब पॉलिनोमियल। ठीक है, बस इतना बेसिक बहुत है, मोर देन इनफ है। अगर एक दो चीज़ छूट रही होंगी उसको हम क्वेश्चन के साथ कवर कर लेंगे। बस आपको इतना ही पढ़ना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और नोट्स में ये ज़रूर लिख लो, इंपॉर्टेंट है पूरे चैप्टर के लिए। अब आते हैं एक्सरसाइज टू ए में, सॉरी 2.1 पे। एक्सरसाइज 2.1 का जो पहला क्वेश्चन है ये कह रहा है which of the following expression are polynomials in one variable and which are not, state reason for your answer. यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से हमें बताना है कि कौन सा हमारा पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल है। अच्छा, यहाँ पर हमने वन वेरिएबल की बात नहीं की। वन वेरिएबल का मतलब हो रहा है जैसे कि यहाँ पर लिखा है three x square plus two x plus y, तो यहाँ पर देखो वेरिएबल पूरे पॉलिनोमियल में सिर्फ एक ही है, एक्स एक्स है। देखो दो बार एक्स है बट है तो एक्स ही सिर्फ, तो ये हो गया हमारा वन वेरिएबल। अगर यहाँ पर लिखा होता है three x square plus two y plus three लिखा होता, तो इस वाले को पॉलिनोमियल को हम लोग बोलते हैं पॉलिनोमियल इन टू वेरिएबल। इसमें दो वेरिएबल है, एक ये एक्स दूसरा हो गया वाई, तो ये टू वेरिएबल वाला हो गया पॉलिनोमियल, ये हो गया हमारा वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल। अब फिर से पढ़ो, क्या रहा है which of the following expression, ये जो एक्सप्रेशन दिख रहा है ना, एक्सप्रेशन आर पॉलिनोमियल, जो ये पॉलिनोमियल दिख रहा है in one variable and which are not, कह रहा है कि जो ये आपको पॉलिनोमियल दिख रहा है इनमें से ये बताओ कौन सा वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल है कौन सा नहीं है, इसका हमें आंसर देना है, सिंपल है। ठीक है, अभी हमने आपको एग्जांपल में बताया ना कि पॉलिनोमियल क्या होते हैं वन वेरिएबल वाला है, बस वही याद रखो और देखते जाओ और करते जाओ। ओके, तो अब इसके सोल्यूशन पे आ जाओ। तो यहाँ पर जो हमारे पास पहला पॉलिनोमियल है वो है four x square minus three x plus seven. इस पूरे पॉलिनोमियल में देखो कितने वेरिएबल है, एक्स वाला इधर भी है, एक्स यहाँ पर भी है, तो पूरे पॉलिनोमियल में सिर्फ एक वेरिएबल है, कितना है एक। तो हम लोग बोलेंगे पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल इन, यहाँ कर दिया हमने वन वेरिएबल, बस बस ये हो गया पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल। अब यहाँ पर देखो y square plus root two है, यहाँ पर y, y सिर्फ एक पॉली वेरिएबल है, तो हम लोग इसे भी क्या बोलेंगे पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल, पूरे पॉलिनोमियल में सिर्फ एक ही वेरिएबल है। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, टी यहाँ पर भी है, टी यहाँ पर भी है, तो इसमें तो एक वेरिएबल है, बट क्या ये हमारा पॉलिनोमियल है? नहीं, ये पॉलिनोमियल नहीं है। अब कहोगे क्यों नहीं है भाई? देखो हमारे पास जो पॉलिनोमियल है ना, उसका एक और रीज़न होता है, या फिर बोलो एक और कंडीशन होती है। कंडीशन क्या होती है कि अगर जो हमारा वेरिएबल है ना, उस वेरिएबल में जो पावर है वो होल में होनी चाहिए, one two three four five six seven ये होनी चाहिए, फ्रैक्शन में नहीं होनी चाहिए, ठीक है, माइनस में नहीं होनी चाहिए। तो उससे हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसे हम लोग बोलेंगे ये हमारा वन वेरिएबल तो है इसमें, बट ये पॉलिनोमियल नहीं है। तो यहाँ बोलेंगे it is, it is one variable, one यहाँ कर दिया variable, it is one variable but not a, but यहाँ कर दिया नॉट अ पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल हो गया। बस हमें इतना ही करके दिखाना है। अब इसमें आ जाओ, यहाँ पर देखो यहाँ भी y है, यहाँ भी y है, तो ये दोनों y हमारे क्या है, वन वेरिएबल है, ठीक है। बट क्या ये पॉलिनोमियल है? नहीं, ये भी पॉलिनोमियल नहीं है। क्यों नहीं है? अब इसको ध्यान से देखो, टू को भूल जाओ, यहाँ पर तो टू की जगह में क्या आ जाएगा, वन बाई वाई आ गया, ठीक है। अब टू का मतलब ये हो रहा है, ये कुछ इस तरीके से लिखा है, two into one by Y, अब इसका मल्टीप्लाई कर, कर दोगे टू बाई वाई आ जाएगा। ये वाई हमारा डिवाइड में, अब इसको अगर आप ऊपर भेज दोगे ना तो वाई हमारा माइनस में हो जाएगा, वाई माइनस वन बन जाएगा। तो ये जो माइनस वन आपको दिख रहा है ना, तो हमने क्या बताया कि हमारे पास जो पावर होगी ना वो प्लस की ही होनी चाहिए, माइनस की और फ्रैक्शन की नहीं होगी। तो हम लोग बोल देंगे कि ये हमारा वन वेरिएबल तो है, बट ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। क्या है ये? ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। ये बात आपको समझ में आ गई। तो हम लोग बोल देंगे it is one variable but not a polynomial, बस इतना ही। अब इसमें आ जाओ लास्ट वाले में, यहाँ लिखा है x की पावर टेन, y की पावर थ्री, टेन की सॉरी टी की पावर फिफ्टी। देखो यहाँ पर ना इसमें तीन वेरिएबल है, तीन वेरिएबल है, तो हम लोग बोलेंगे इट इज़ अ पॉलिनोमियल. ये पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल क्यों है? क्योंकि इसमें सभी की पावर प्लस की है, ठीक है। तो हम लोग बोल देंगे it is a polynomial, polynomial in three variable. तीन वेरिएबल है ना, एक्स है, वाई है और टी है, इन थ्री थ्री ये हो गया हमारे पास वेरिएबल। बस ऐसे ही हमें बताना है और कुछ भी नहीं इन क्वेश्चन में। कितना सिंपल है ना। बस हमें क्या देखना है कि जो हमारी वेरिएबल की पावर होगी ना वो प्लस में होनी चाहिए, होल नंबर में होनी चाहिए, और उसके अलावा कुछ और है तो हम लोग बोलेंगे कि ये हमारा पॉलिनोमियल ही नहीं है। और फिर दूसरा क्या होगा, हमें क्या देखना है, हमें देखना है कितने वेरिएबल है। एक है तो वन वेरिएबल, टू है तो टू वेरिएबल, तीन है तो थ्री वेरिएबल, बस हो गया। अब आ जाओ ऐसे क्वेश्चन नंबर सेकंड में।
यहाँ पर जो क्वेश्चन सेकंड ये कह रहा है write the coefficient of x square in each of the following. Question क्या कह रहा है कि यहाँ पर जो आपके पास दिया हुआ है ना पॉलिनोमियल, इनसे आपको क्या करना है, coefficient of x square, x square का कोफिशिएंट फाइंड करना है। हमने आपको कोफिशिएंट बताया था ना कि जो हमारे टर्म होते हैं वो वेरिएबल और कोफिशिएंट से मिलके बनते हैं, तो वही कोफिशिएंट हमें फाइंड करना है। देखो क्वेश्चन ने क्या कहा है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बताओ, तो इसको पूरा देखो यहाँ लिखा है टू प्लस एक्स स्क्वायर, ये मिल गया हमें एक्स स्क्वायर। इस एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट मतलब इसके आगे जो नंबर लिखा है वो, अब इसके आगे कोई नंबर तो दिख नहीं रहा, तो क्या इसका कोई कोफिशिएंट नहीं होगा? होगा। जब किसी भी वेरिएबल के आगे नंबर नहीं होता तो इसका मतलब ये होता है यहाँ पर होगा वन, तो इसका जो कोफिशिएंट होगा ना वो क्या होगा हमारा वन होगा, तो यहाँ लिख देंगे हम वन, ठीक है, या फिर ऐसे लिख देते हैं कोफिशिएंट, कोफिशिएंट ऑफ, यहाँ कर दिया हमने two plus x square plus x is, यहाँ कर दिया हमने वन। हमने कहा इस पूरे का जो कोफिशिएंट है, मतलब सॉरी एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो वन है, बस सिंपल है, इतना ही हमें बताना है। या फिर इस पूरे को मत लिखो तो यहाँ लिख दो coefficient of x square is one, इतना कर दो, ये हो गया। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब इसमें आ जाओ, यहाँ पर भी तो हमारा एक्स स्क्वायर है, अब इस एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो हम लोग क्या बोलेंगे, coefficient of x square is one. अगर ये बोल दोगे वन तो गलत हो जाओगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो साइन किसका है, माइनस का है, तो आप बोलो coefficient of x square is minus one, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब इधर आ जाओ, यहाँ पर क्या लिखा है, एक्स स्क्वायर, क्या है एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर के आगे क्या दिख रहा है, पाई बाई टू, तो आप बोलो coefficient of x square is pi by, यहाँ कर दिया हमने टू कर दिया। अब यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर तो कहीं दिख भी नहीं रहा हमें, कहीं हमें एक्स स्क्वायर नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि हमारे पास जो एक्स स्क्वायर होगा, मतलब एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होगा, यहाँ लिख देते हैं x, coefficient of x square is, x square का जो कोफिशिएंट होगा वो ज़ीरो होगा। क्यों होगा? देखो पहले तो रीज़न समझ लो, कुछ नहीं दिख रहा है तो ज़ीरो है। अब जो इसका मेन रीज़न वो है कि मान लो हमने कह दिया ज़ीरो इंटू वन, क्या आएगा, ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर होगा zero into x square, x square का अगर कोफिशिएंट ज़ीरो होगा तो क्या रिजल्ट आएगा हमारे पास, ज़ीरो ही आएगा। तो सिंपल सी बात है, आप ये चीज़ समझ पा रहे हो तो आप ज़ीरो लिख दो इस हिसाब से, नहीं समझ पा रहे हो तो ये समझ लो यहाँ पर कोफी एक्स स्क्वायर है ही नहीं, जब एक्स स्क्वायर नहीं होगा तो ज़ीरो ही होगा उसका कोफिशिएंट। बस ये आपको समझना है और ये हो गया सेकंड का हमारा सोल्यूशन, है ना कितना simple. Question three, give one example each of a binomial of degree thirty five and of a monomial of degree hundred. हमें यहाँ पर एक ऐसा एग्जाम्पल देना है, एक ऐसे बायोनोमियल के एग्जाम्पल देना है जिसकी डिग्री 35 हो और एक ऐसे मोनो, मोनोमियल के एग्जाम्पल देना है जिसकी डिग्री 100 हो। बहुत सिंपल है। देखो हमने आपको क्या बताया था जब हम लोग यहाँ पर इंट्रोडक्शन इसका पढ़ रहे थे शुरुआत में ही कि बायोनोमियल और मोनोमियल होता क्या है। तो सिंपल है, बस आप एक ऐसा दे दो बायोनोमियल का एग्जाम्पल जिसकी डिग्री 35 हो, मोनोमियल का ऐसा दे दो जिसकी डिग्री 100 हो। तो आपको करना कुछ नहीं, सोचना कुछ नहीं है, बस सिंपल सा यहाँ पर लिख देना है। हमने लिख दिया है 5 एक्स और यहाँ पर इसकी सॉरी बायनोमियल है ना, तो बायनोमियल में हो जाएगा हमारे पास फाइव एक्स, डिग्री कर दी हमने यहाँ पर थर्टी फाइव, ठीक है, प्लस कर दिया फोर, ये हो गया बायनोमियल। और यहाँ पर मोनोमियल जिसका मतलब जिसमें एक टर्म होता है, तो यहाँ पर कर दिया हमने फिफ्टीन एक्स और इसकी पावर कर दी हंड्रेड, ये हो गया हमारे पास मोनोमियल। और यही हो गया सिंपल सा हमारा इसका आंसर। बताओ इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में कुछ है, कुछ है, कुछ भी नहीं है। आप फिफ्टीन की जगह पे फाइव ले लो, फिफ्टीन की जगह ट्वेंटी फाइव ले लो, वन ले लो, टू ले लो, थ्री ले लो, कुछ भी ले लो, एक्स की जगह पे ए ले लो, बी ले लो, वाई ले लो, जेड ले लो, कुछ भी लिख सकते हो, टी ले लो, अपने नाम का पहला अक्षर भी यहाँ पर लिख दो, जो भी हो। यहाँ पर इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं फाइव आर, यहाँ कर दिया हमने हंड्रेड। बट मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, एक्स और वाई को लेके ही सॉल्व करते हैं, ये ए बी सी डी बहुत कम रेयर लेते हैं, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन नंबर हमारा थ्री हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाओ। क्वेश्चन यहाँ पर फोर क्या कह रहा है, write the degree of each of the following polynomial. यहाँ पर जो आपको पॉलिनोमियल दिख रहा है ना, इन पॉलिनोमियल की डिग्री हमें बतानी है। डिग्री हमने बताया था कि डिग्री क्या होती है, जिसकी हाईएस्ट पावर होती है पॉलिनोमियल में वही डिग्री होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो फर्स्ट है इसमें लिखा है five x cube plus four x square plus seven x. तो हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है इसमें, थ्री दिख रही है, तो थ्री इसकी क्या हो जाएगी, डिग्री हो जाएगी। Degree of this polynomial is three, ठीक है। अब इसकी हाईएस्ट पावर आपको क्या दिख रहा है, टू दिख रहा है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या दिख रहा है, five t minus root seven, यहाँ पर टी, टी में तो कोई पावर नहीं, तो इसकी डिग्री क्या है बताओ, इसमें कुछ नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब ये हो रहा है इसकी जो हाईएस्ट पावर है ना वो क्या होगी भैया, ये हो जाएगी हमारे पास वन हो जाएगी। जब कुछ नहीं होता तो वन होता है, ठीक है। एक लास्ट और था जो कि हम लिख नहीं पाए, यहाँ पर फोर्थ है जो कि है थ्री। अब देखो यहाँ पर थ्री है, कोई वेरिएबल ही नहीं है। जब वेरिएबल नहीं है तो सिंपल से मान लो इसकी जो डिग्री होगी वो ज़ीरो होगी, बस यही हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा आंसर। कितना सिंपल है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाओ। देखो क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. इसमें से छांट के ये बता दो कौन सा लीनियर है पॉलिनोमियल, कौन सा क्वाड्रेटिक है, कौन सा क्यूबिक है। ये सब हम लोगों ने अभी पढ़ा था ना बेसिक में। देखो हमने बेसिक में लास्ट में क्या पढ़ा था, यही पढ़ा था कि लीनियर क्या होता है, जिसकी हाईएस्ट पावर वन होती है, क्वाड्रेटिक क्या होती है, जिसकी हाईएस्ट पावर टू होती है, क्यूबिक क्या होता है, क्यूब बोलो क्यूबिक बोलो, जिसकी हाईएस्ट पावर थ्री होती है उसे क्यूबिक बोलते हैं। यही हमें बताना है। चलो तो हमने क्या देखा, यहाँ पर जो पहला है फिफ्थ का, इसमें लिखा है एक्स स्क्वायर प्लस टू, इसकी हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है हमें, टू दिख रही है। अब इसकी हाईएस्ट पावर टू है तो इसको बोलेंगे क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक ये हो गया हमारे पास पॉलिनोमियल।
बस ऐसे हमें बताना। इसकी हाईएस्ट पावर क्या दिख रही, थ्री दिख रही, तो हम लोग क्या बोलेंगे, क्यूबिक, ठीक है, या फिर बोलो क्यूब, क्यूबिक बोल दो, क्यूब बोल दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये हो गया हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर y plus y square plus four, highest power क्या है, टू है, तो ये क्या हो गया, क्वाड्रेटिक हो गया, क्वाड्रेटिक ये हो गया हमारे पास पॉलिनोमियल। इसमें हाईएस्ट पावर कुछ नहीं, वन है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, लीनियर, लीनियर ये हो गया हमारा पॉलिनोमियल। अब इसमें हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है, कुछ नहीं दिख रही, इसका मतलब क्या है, वन है, वन है, इसका मतलब क्या हो गया, ये भी हमारा हो गया लीनियर पॉलिनोमियल। इसकी हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है, टू। देखो आर है ना, आर हो, ए हो, बी हो, सी हो, कोई मतलब नहीं, बस पावर देखो क्या है, टू है, तो हाईएस्ट पावर टू होता है तो हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक ये हो गया हमारा पॉलिनोमियल। इसमें हाईएस्ट पावर आपको क्या दिख रही है, थ्री दिख रही, तो ये हो जाएगा हमारा क्यूबिक, क्या हो गया, क्यूबिक, ये हो गया पॉलिनोमियल। और यही हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का, सॉरी एक्सरसाइज 2.1 का सोल्यूशन। क्या था इसमें बताओ, कुछ था, कोई भी कैलकुलेशन आपने की नहीं, और जो हमने आपको बेसिक पढ़ाया क्या इससे बाहर का कुछ आया, नहीं आया ना। तो अगर आपको ये एक्सरसाइज समझ में आ गई ना तो कमेंट करके ज़रूर बताओ, और हाँ नहीं समझ में आई तो भी कमेंट करो, कमेंट ज़रूर किया करो, शेयर किया करो, लाइक किया करो। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.2, और एक्सरसाइज 2.2 को पूरा सॉल्व कर लेंगे एक ही वीडियो में। और इस एक्सरसाइज की जो लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, और जाने से पहले अपने तीन दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।